तो हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट जो बंदे हैं वो हमेशा एक गलती ज़रूर से ज़रूर करते हैं गाड़ी को स्टार्ट करते वक्त। गाड़ी को स्टार्ट कैसे करना है वो उन लोगों को बिल्कुल भी पता नहीं होता है। और जो टेन परसेंट लोग हैं ना, उन लोगों को तो मैं बोलना चाहता हूँ कि यार चलो ठीक है, आप लोगों ने अपनी गाड़ी का अच्छे से ख्याल रखा हुआ है। तो बाहर देख सकते हैं इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा जो है ना मस्त बारिश हो रही है इस टाइम, और खिड़की भी थोड़ी खुले है, मच्छी मक्खी अंदर काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं क्योंकि ये जो एरिया है ना थोड़ा ऐसे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर जो है ना जानवर भी है, तो उस तरफ आप लोगों ने ध्यान नहीं देना है। तो आप लोगों को बता दूं कि हंड्रेड में से जो नाइन्टी परसेंट जो बंदे गाड़ी को स्टार्ट करने में गलती करते हैं तो उसके क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दूं कि नुकसान क्या होगा। सबसे पहला तो नुकसान यही है कि भाई अगर आप लोग इस तरीके का हरकतें करोगे तो आपका जो इंजन है ना वो सबसे पहले ख़राब हो जाएगा। यही चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखना है। ऑयल जो ऑयल पंप होता है, ऑयल फिल्टर, अंदर इंजन, क्लच, सब कुछ जो है ना आप लोगों का बहुत ही जल्दी जो है ना ख़राब हो जाएगा यार। तो ये सब चीज़ें मजाक वाली नहीं है, आप लोगों ने मजाक में बिल्कुल भी नहीं ले, नहीं लेना इन सब चीज़ों को। तो मैं बताता हूँ आप लोगों की गाड़ी की आखिर स्टार्ट कैसे किया जाता है और क्या तरीका होता है, और गाड़ी को जो है ना मतलब लॉन्ग टर्म अगर आप लोग रखना चाहते हैं तो किस तरीके से आप लोग उसका केयर कर सकते हैं। तो बंदे क्या करते हैं, वो जो नाइन्टी परसेंट जो बंदे हैं ना आ जाते हैं सुबह तैयार तूर होके बढ़िया एकदम से, और गाड़ी को स्टार्ट कर देते हैं और निकल जाते हैं। ये नहीं कि थोड़ा सा जो है ना गाड़ी को टाइम दे, थोड़ा इंजन गर्म होने के लिए टाइम दे, कुछ भी नहीं यार, मतलब सीधे चले जाते हैं यार। तो गाड़ी में कितना ज़्यादा लोड पड़ता होगा यार, सोचिए। अगर आप लोग को कोई सुबह सुबह उठा दे तीन चार बजे और आप लोग के ऊपर सौ दो सौ किलो का वजन लगा दे तो कैसा आप लोग को फील होगा यार। वो चीज़ आप लोगों ने सोचनी है यार, ऐसा नहीं करना बिल्कुल भी। गाड़ी है यार, इसका भी एक दिल है, तो उस दिल के केयर करने के लिए आप लोग को किस तरीके से जो है ना गाड़ी को स्टार्ट करनी चाहिए वो सब कुछ मैं आप लोग को इस वीडियो में बता दूंगा। तो आप लोगों ने वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखनी है। तो देखो भाई, सबसे पहले अगर आप लोग जो है ना एकदम से क्रैंक करके गाड़ी को रात भर खड़ी है आप लोग की गाड़ी रेस्ट मोड पे, और सुबह आके एकदम से आप लोगों ने बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं करनी है। अगर आप लोग को जल्दी है तो एक आध बार चलता भी है, अगर आप लोग रेगुलर इसी तरीके से यूज टू हो जाते गाड़ी को एकदम से क्रैंक करके और निकल जाना, तो ये जो है ना बिल्कुल भी गाड़ी के लिए अच्छा नहीं है यार। आप लोग का जो इंजन है ना बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाएगा और आप लोग की गाड़ी जो है ना बहुत ही जल्दी सर्विस सेंटर में जाके खड़ी हो जाएगी। तो अगर आप लोग गाड़ी से प्यार करते हैं ना तो मतलब पाँच दस सेकंड निकाल लो यार अपने गाड़ी के लिए। तो गाड़ी को जो है ना स्टार्ट करने का बहुत ज़्यादा तरीका होता है यार, इतना मतलब आप लोग को सोच विचार करना है कि किस तरीके से गाड़ी को स्टार्ट करना है और क्या क्या चीज़ों का ख्याल रखना है हमारे को। तो सबसे पहले आप लोग गाड़ी के अंदर आते हो, उसके बाद शांत होकर बैठो गाड़ी के अंदर, एक बार पूरी गाड़ी को जो है ना चेक करना चाहिए, अंदर से बाहर से सब कुछ गाड़ी को चेक करने के बाद भी सब कुछ ओके है। उसके बाद क्या करना है आप लोगों ने, अगर आप लोगों की गाड़ी सेल्फ वाली है तो सेल्फ में आप, आप लोग को पता है किस तरीके से तीन चीज़ें आती है, one shot, two shot, three shot में गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। तो पहले सबसे पहले तो आप लोग को जो है ना जो ऑयल पंप है ना वो सबसे पहले तो जब तक इंजन के अंदर ऑयल ना पहुंचाए ना तब तक आप लोग को गाड़ी को बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं करनी। तो इग्निशन देना सबसे पहले, जैसे आप लोग के एक्सेसरीज सारे ऑन हो जाएंगे ना उसके बाद जो है ना उसके पाँच सेकंड के बाद गाड़ी को क्रैंक करना है। अब मैं आप लोग को जो है ना करके दिखाता हूँ। देखिए आप लोग अभी तो गाड़ी चल के आई है, तो सबसे पहले आप लोग को एक दबाना है, तो देख सकते हैं आप लोग का ये आप लोग का चल पड़ा है। इस टाइम पे एक्सेसरीज जो है ना गाड़ी के ऑन हो चुकी है, तो ये है। इसके बाद जो है ना जैसे ही आप लोग जो क्लच दबाओगे तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि इस टाइम ऑयल जो है ना आप लोग का इंजन तक पहुँच चुका है। तो अब आप लोग को जो है ना क्लच दबाना है और गाड़ी को स्टार्ट कर देना है इस तरीके से।
अब जैसे ही आप लोग की गाड़ी स्टार्ट हो जाती है ना, उसके बाद जो है जब तक आपकी गाड़ी आइडल कंडीशन पे नहीं आ जाती, देख सकते हैं आप लोग, जब जब भी आप लोगों ने नोटिस करना है गाड़ी का जो ये आरपीएम मीटर है ना हमेशा एक हज़ार के ऊपर ही होगा। अभी तो जो है ना गाड़ी चली हुई है तो इंजन गर्म है, एक हज़ार से जो है ना ये ऊपर होगा। तो उस टाइम पे गाड़ी आप लोग को रेव नहीं करना है, एक्सीलेटर नहीं करना है बिल्कुल भी, जब तक आप लोग का जो आरपीएम मीटर का जो सुई है वो एक हज़ार के नीचे ना आ जाए। आप लोग को जो है ना गाड़ी के साउंड से भी आप लोग पहचान सकते हैं कि गाड़ी जब साउंड अलग हो जाएगी गाड़ी का, आप लोग नोटिस करना है इस चीज़ को, अगर आप लोग पता नहीं था तो गाड़ी को जब भी जो है ना, जब भी आप लोग पहली बार फर्स्ट टाइम गाड़ी को चला रहे हो रात भर खड़ी रखने के बाद, तो आप लोगों ने चेक करना है इसको न्यूट्रल पर डाल के, और ये जो है ना सुई आप लोग का एक हज़ार से ऊपर होगा। तो जैसी गाड़ी जब चलने के उस मूड में आ जाएगी तो ये जो आरपीएम का जो सुई है ना ये वाला, ये जो एक हज़ार से नीचे आ जाएगा यहाँ पे, तो वहाँ पे जाके जो है ना साउंड गाड़ी की बिल्कुल चेंज हो जाती है। अब इसका मतलब ये होता है कि जब सब कुछ ऑयल तैयार है, ऑयल गर्म हो चुका है, इंजन गर्म हो चुका है, अब जो है ना गाड़ी को आप लोग चला सकते हैं। तो ये आप लोगों को मैंने बता दिया, तो इस तरीके से आप लोगों को गाड़ी को चलानी है। ये नहीं कि गाड़ी के अंदर आ गए, बैठ गए और सीधा गाड़ी को क्रैंक किया और चले गए। इससे आप लोग का इंजन जो है ना बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाएगा, क्लच प्लेट भी आप लोग की जल्दी घिसेगी। और एक चीज़ क्लच से याद आया कि जैसे ही आप लोग गाड़ी को चलाने लग जाते हो ना आइडल के बाद भी ये सब चीज़ें आप लोग अगर आप पूरा अप्लाई करने के बाद, तो उसके बाद भी आप लोग को जो है ना जो आरपीएम मीटर है ना इसको ज़्यादा रेव नहीं करना है। आप लोग को हाई आरपीएम पे गाड़ी बिल्कुल भी नहीं चलानी है, 2000 से नीचे ही आप लोग को आरपीएम रखना है गाड़ी का। इससे क्या होगा, आप लोग का जो क्लच है ना वो भी जो है ना अपने अपनी टेम्परेचर पे नहीं होता है। जैसे ही क्लच जो है ना एक दूसरे से करने लग जाएंगे उसके बाद ही आप लोग को जो है ना गाड़ी चलाने का मज़ा आएगा। उससे पहले गाड़ी भी आप लोग को अब ठीक से परफॉर्मेंस नहीं दे पाएगी यार, जिस तरीके से गाड़ी को देना चाहिए। तो जैसे ही आप लोग को पता चल चुका है कि किस तरीके से हमारे को गाड़ी को स्टार्ट करनी है, तो ये सब चीज़ें आप लोगों ने अप्लाई करनी है, वरना बहुत ही जल्दी आप लोग की गाड़ी जो है ना सर्विस स्टेशन पे जाके खड़ी होगी। तो आप लोग का मोटा खर्चा वहाँ पे हो सकता है यार। अब आप लोग को पता है लाखों रुपये बचाने हैं आप लोगों ने, या लॉन्ग टाइम तक आप लोगों को गाड़ी को अच्छे से रखना है बिल्कुल भी बिना खर्चे के। तो ये सब चीज़ें जो है ना छोटी छोटी चीज़ें आप लोग के डेली लाइफ में अगर आप लोग इस तरीके का हरकतें करोगे ना तो बहुत जल्दी, ये सच बता रहा हूँ मैं, बहुत जल्दी आप लोग की गाड़ी ख़राब हो जाएगी यार। तो अगर आप लोग गाड़ी से प्यार करते हो ना सच में, तो ऐसा मत करो यार। गाड़ी को जो है ना प्यार से चलाओ, मक्खन की तरह चलाओ यार। गाड़ी का जैसे परफॉर्मेंस देगी आप लोग को वैसे ही जो है ना सब कुछ होगा यार। अब मतलब समझ जाओ अब आप लोग, ठीक है, ज़्यादा बोलने की भी ज़रूरत नहीं है। तो बस ये कुछ ऐसा तरीका था गाड़ी को स्टार्ट करने का, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। गाड़ी चलाते वक्त भी जब आप लोग पहली बार गाड़ी को चला रहे हो इस तरीके से, तो रेव नहीं करना है ज़्यादा, 2000 से नीचे ही रखना है आरपीएम को। जैसे ही जो है ना गाड़ी का इंजन गर्म हो जाएगा तो परफॉर्मेंस भी वो ऑटोमेटिकली आप लोग की बढ़ जाएगी। जब अच्छे से जो है ना इंजन इसका गर्म हो जाएगा, तो इंजन गर्म होने के बाद ही जो है ना इसका ओरिजिनल जो असली जो परफॉर्मेंस होता है ना उसके बाद ही निकालती है गाड़ी। तो ये सब चीज़ें आप लोगों ने ध्यान रखना है और ऐसे क्रैंक करके एकदम से नहीं चलना है आप लोगों ने। बाकी आप लोग की मर्जी है यार, हम कौन होते हैं ऐसे बोलने वाले, हमारे को तो फ़र्ज़ था आप लोग को बताने का कि यार ऐसा ऐसा नुकसान हो सकता है। तो चलो वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, नहीं आया होगा तो कर देना डिसलाइक, कोई बात नहीं। गाड़ी से प्यार करते होंगे तो कर देंगे लाइक, नहीं करते होंगे तो ठीक है कोई बात नहीं, दे दो। अगर आप लोग के पास ज़्यादा पैसा है तो कर सकते हैं गाड़ी को ख़राब, कोई बात नहीं। तो चलिए फिर मैं मिलूंगा आप लोग को ऐसे किसी इंटरेस्टिंग वीडियो पे। Till the time this is me signing off, जय हिंद।